हे एवरीवन, अगर आप paneer की वही रिपीटेड और मोनोटोनस सी रेसिपीज़ खाकर थक चुके हैं और कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो आप मेरी इस पनीर काली मिर्च की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, जो बनाने में बहुत ही सिंपल है। तो चलिए बनाते हैं पनीर काली मिर्च की रेसिपी। तो देखते हैं इसके लिए हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए। paneer 200 ग्राम, प्याज दो मीडियम साइज़ के, रिफाइंड तेल पाँच से छः टेबलस्पून, अदरक लहसुन का पेस्ट एक टेबलस्पून, दही एक चौथाई कप, क्रीम तीन टेबलस्पून, काजू आठ से दस, खड़े मसाले जिसमें मैंने लिया है तेज़ पत्ता एक से दो, बड़ी इलायची एक, छोटी इलायची तीन, दालचीनी एक, लौंग चार, काली मिर्च पाउडर एक और आधा टीस्पून, जीरा पाउडर आधा टीस्पून, गरम मसाला पाउडर आधा टीस्पून, नमक स्वाद के अनुसार, कस्तूरी मेथी आधा टीस्पून और पानी आधा कप। तो सबसे पहले paneer को सौटे कर लेते हैं। इसके लिए एक पैन हीट कर ले और डाले एक टेबलस्पून रिफाइंड तेल और तेल गर्म होने पर डाले क्यूब्स में कट किए हुए paneer. मैंने paneer यहाँ 200 ग्राम लिया है। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखें और सभी साइड से paneer को सौटे कर ले। आप चाहे तो पनीर काली मिर्च की रेसिपी paneer को बिना फ्राई किए हुए भी बना सकते हैं। अब एक कढ़ाई हीट कर ले और उसमें डालें दो टेबलस्पून के करीब रिफाइंड तेल। तेल गर्म हो गया है तो चलिए डालते हैं सारे खड़े गरम मसाले, जिसमें मैंने लिया है दो तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची, एक दालचीनी और चार लौंग। इन सारे खड़े गरम मसाले को कुछ सेकंड्स के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भुन ले। अब डालें दो मीडियम साइज़ के रफली कटे हुए प्याज और इसे हल्का गुलाबी होने तक फ्राई करें। फिर डालें आठ से दस काजू और इसमें डालें थोड़ा सा नमक। प्याज का अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है तो इसमें डालें एक चौथाई कप पानी और ढक्कन लगाकर इसे लगभग आधे से एक मिनट के लिए कुक करें। आधे से एक मिनट के बाद गैस का फ्लेम बंद करें और सारे खड़े गरम मसाले को एक एक कर निकाल लें। फिर प्याज और काजू को एक ब्लेंडिंग जार में निकाल लें और डालें थोड़ा पानी। हमें इसका स्मूथ पेस्ट बनाना है, इसलिए मैं यहाँ थोड़े पानी का यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए अब इसे पीस लेते हैं। अब गैस ऑन करके सेम कढ़ाई में डालें दो टेबलस्पून रिफाइंड तेल। तेल अच्छे से हीट हो गया है। अब इसमें हमने जो पेस्ट बनाया था वो केयरफुली डाल देंगे।
इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाएं। काजू की वजह से पेस्ट जल्दी से थिक हो जाता है, इसलिए मैं यहाँ थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ। फिर इसमें डालें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। आप अदरक लहसुन के पेस्ट को प्याज भुनने के टाइम भी डाल सकते हैं। आधे मिनट के लिए इसे भून लें। अदरक लहसुन के अच्छे से भुन जाने पर इसका अलग सा स्मेल आता है, तो इससे भी आप समझ सकते हैं कि अदरक लहसुन अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें डालें स्वाद के अनुसार नमक। याद रहे, प्याज भुनते वक्त भी हमने थोड़ा नमक उसमें ऐड किया था, तो नमक ध्यान से डालें। अब इसमें ऐड करें एक और आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर और अच्छे से इन्हें मिला लें। कुछ सेकंड्स के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दे और इसमें ऐड करें एक चौथाई कप फेटी हुई दही। फ्लेम बंद करके दही डालेंगे तो दही आपकी मसाले में डालने पर कभी नहीं फटेगी। दही को अच्छे से मिक्स कर गैस का फ्लेम ऑन कर ले। अब ग्रेवी में डालें फ्राई किए हुए paneer के पीसेस और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसमें डालें आधा टीस्पून कस्तूरी मेथी और आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर। कुछ सेकंड्स के लिए इसे कुक करें और डालें आधा कप पानी। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी पतली चाहिए तो पानी एक कप के करीब डालें। ढक्कन लगाकर करीब छः से सात मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे कुक कर लें। छः से सात मिनट हो गए हैं तो ढक्कन हटाकर इसे चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ऊपर तेल दिख रहा है, इसका मतलब है कि अच्छे से कुक हो चुकी है। अब लास्ट में डालें तीन टेबलस्पून के करीब क्रीम। आप क्रीम की जगह मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये लीजिए, पनीर काली मिर्च बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी ये पनीर काली मिर्च की रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें और अगर अब तक मेरे चैनल fooodupbeats को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you, take care.